हेलो विवर्स आज का जो हमारा टोपिक है न वो है लिमिट्स के उपर लिमिट्स क्लास 11 सी बीएसी और डिपलोमा फैकल्टी इन दोनों के स्लेवर्स में आता है तो मैं इनी दोनों के स्लेवर्स के अकोडिंग लिमिट्ट चैप्टर पढ़ाऊंगा आप लोगोंने लिमिट्स के सवाल देख्योंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से लिखा होगा लिमिट एक्स टेंड टू सम्थिंग डिजिट वैल्यू यहां कुछ भी होगा ऐसे कुछ होगा तो आप डर्गे भैं यह खौफनाक सा है क्या कुछ नहीं हम सबसे पहले यह जानने की कोसिस करते हैं कि यह क्या है इसने यह एरो से इंडिकेशन क्यों कर रखा है लिमिट यह है इसको ऐसे क्यों लिखते हैं इन चीजों को जानते हैं इन चीजों को जानने के लिए हमें एक इक्जाम्पल देखना होगा माल लेते हमारे पास कोई function है या कोई सवाल है x square minus 4 over x minus 2 अगर मैं कहूं कि मैं x equal to 2 इस value को इसमें डालू तो क्या होगा देखिए 2 का square मैंने x की जगे 2 पुट किया तो 2 का square minus 4 over 2 minus 2 तो यहां क्या जाएगा 4 minus 4 over 2 minus 2 अब 4 में से 4 गया और 2 में से 2 गया 0 by 0 क्या होता है हमारा infinite अगर infinite आ गया मेरे पास 2 डालने से या 0 नीचे है या 0 उपर है कोई भी हमारे सामने अगर कोई भी सवाल इस तरीके से दिया हो जिसमें अगर मैं x की direct value डाल रहा हूं तो मेरे पास कुछ इस तरीके से आ रहा है infinite आ रहा है कोई भी digit है 3 by 0 not defined आ रहा है तो ऐसे बहुत सारे function है ऐसे बहुत सारे function है हमारे पास जिसमें मैं अगर x की direct value डालता हूं तो मेरे पास not defined infinite ऐसे answers आ रहे हैं जिसका कोई मतलब नहीं बनता तो इन functions को solve करने के लिए हमने limit का use करा किसका use करा limit का use करा देखिए यहीं पे अगर एक मैं number line बनाओ और यहाँ 2 डाल यहाँ 1 है यहाँ 3 होगा यहाँ 4 होगा तो यहाँ क्या होगा 1.1, 1.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6 अब चलता जाएगा तो अगर मैं यह कहूं कि आप 2 ना डाल कर 2 की तरफ जाने वाली digit का प्रियोग करें अगर मैं 2 की तरफ जाने वाली digit का प्रियोग करूं x में तो क्या values आएगी अगर मैं x की जगह पर 2 की तरफ बढ़ने वाले values को x की जगह पर put करूं तो मिर पास क्या answers आएगी देखिए अगर मैं x equal to 1 रखता हूं इसमें तो मिर पास fx की value क्या आएगी 1 minus 4 over 1 minus 2 क्योंकि 1 का square 1 ही रहेगा तो मिर पास आगया minus 3 over minus 1 equal to 3 तो जब मैंने x की value 1 डाली तो मिर पास fx 3 आला जब मैंने x equal to 1.5 डाला direct 1.5 डाला तो मिर पास क्या value आती है 1.5 का x की जगे आप 1.5 डालेंगे तो 1.5 का square होगा आपके सामने 2.25 something minus 4 over 1.5 minus 2 तो ये हो जाएगा आपके पास 1.75 over 1.5 में से अगर आप 2 minus करेंगे तो आपके पास something 0.5 आएगा अब point solve कीजिया यहाँ double 0 आ गया नीचे sorry यहाँ single 0 यहाँ double 0 0 से 0 175 over 50 solve कीजिया या जाएगा 3.5 तो जब मैंने x की value 1.5 रखी तो मेरे पास fx की value 3.5 आई अब अगर मैं x की value 1.9 डालता हूँ तो क्या आएगा answer देखिए 1.9 का square minus 4 over 1.9 minus 2 something कुछ ऐसा आएगा तो जब मैं इसे solve करूँगा तो मेरे पास approach 0.1 over 3.5 देखिए यहाँ अगर मैं solve करूँ तो मेरे पास 0.39 something कुछ आ सकता है तो अगर मैं point solve करूँ देखने को मिल रहा है यहाँ यह चीज देखने को मिल रहा है कि जैसे जैसे मैं x की value 2 की तरफ extend कर रहा हूं बढ़ा रहा हूं तो fx भी अपनी values change कर रहा है बढ़ा रहा है तो जैसे जैसे मैंने x की value बढ़ाई देखिए पहले x equal to 1 था तो fx की value 3 जब x की value 1.5 तो fx की value 3.5 x की value 1.9 तो 3.9 x की value 1.9 तो x की value 3.99 आरी fx की value तो आपको क्या दिख रहा है कि जैसे जैसे x 2 की तरफ बढ़ रहा है fx अपनी value क्या ला रहा है 4 4 ला रहा है 33.5 3.9 अगर मैं x की value और बढ़ादा जाओ तो यह time आएगा कि 4 आ जाएगा लेकिन अगर मैं direct 2 रख दू यहां पे तो मुझे एक ऐसा answer मिल रहा है जिसका कोई मतलब नहीं है 0 by 0 मिल रहा है 3 by 0 मिल रहा है infinite मिल रहा है कुछ ऐसी values मिल रहे है जिसका कोई मतलब नहीं बनता तो इन चीजों को solve करने के लिए हम क्या करते हैं limit का प्रियोग करते हैं limit ऐसे solve नहीं करा जाता यह मैंने example लिया बता ले के लिए कि हम limit क्यों use करते हैं तो देखिए इससे हमें क्या पता चल रहा है कि जैसे जैसे x 2 की तरफ बढ़ा तो fx हमें क्या मिल रहा है 4 मिल रहा है तो इसका बोलते हैं हम Tends Tends एक तरह से indicate करता है यह value x की value 2 की तरफ बढ़ रही है हम ऐसी values डाल रहे है x की जो 2 की तरफ बढ़ रही है और यह value exact value हम मान के चलते हैं कि जैसे जैसे हम x की values डालेंगे तो हमारा fx जो है वो यह ले के आएगा एक point पर तो मैं यहां direct to not रित के यह 10 का प्रयोग करता हूं limit के अदर इसे बोला जाता है 10 तो मैं इसे चा लिखूंगा limit के form में limit लगाऊंगा limit x tends 2 2 और यह जो function है इसको लिखूंगा x square minus 4 x minus 2 equal to जो हमारा answer आएगा 4 तो मैं इसे इस तरीके से लिखूंगा क्योंकि मैं यहां direct यह नहीं बोल सकता कि मैं x equal to 2 रख दूंगा क्योंकि मुझे वो answer मिल जाएगा जिसका कोई मतलब नहीं बनता इसी लिए हम उस function में limit का प्रयोग करते हैं तो हमें क्या पता चला कि जब हम किसी function के बारे में पढ़ते हैं study करते हैं study करते हैं तो हमें ऐसे function मिलते हैं जिसमें x की value डालने पर वो answer मिले जिसका कोई मतलब नहीं बनता हम जब function के बारे में पढ़ते हैं तो हमें कुछ ऐसे function प्राप्त हुए ऐसे function मिले जिसमें x की values डालने पर हमें answer not defined infinite 0 by 0 जिसका कोई मतलब नहीं भनता उस function को solve करने के लिए हमने limit का use करा तो हम बोल सकते हैं कि अगर हमारे पास कोई function है fx अगर मुझे उसकी limit निकाल ली है limit निकाल ली है किसी point पर किसी point पर वो point मैं x equal to a माल लेता हूँ तो उसको मैं कैसे लिखूँगा limit x tends to a fx यहां fx की जगे कुछ भी values कोई भी आपको term दिया रहेगा जैसे x square minus 4 over x minus 2 previous example में हमने देखा तो आपके सामने कुछ इस तरीके का function होगा तो कोई भी function अगर मैं उस function को x की किसी point पर limit निकालू तो मैं उसे इस तरीके से लिखूँगा और जब x a को approach कर रहा होगा मतलब यहां पर जैसे हमने previous video उसमें previous example में देखा था कि जब x 2 को approach कर रहा था तो fx भी किसी न किसी value को approach कर रहा था यह है हमारा limit अब limit कितने types के होते हैं limit होते हैं हमारे two types के एक left hand limit एक होता है हमारे पास right hand limit यह graph देखिए माल लेता हूँ यह point x equal to a है और यह हमारा कोई function है जब मैं इस x equal to a को approach कर रहा होगा limit में तो हमारे पास जो function होगा उसमें कुछ ना कुछ change आएंगे उसकी value में तो यह कुछ इस तरीके का change है यह graph है कुछ इस तरीके से point plot होगे तो यह कुछ इस तरीके से बनेगा तो यह change सो कर रहा है fx यानि function में change जब मैं x equal to a को approach करने की कोशिश कर रहा होगा तो देखिए मैं इस x equal to a को किसी भी तरफ से approach कर सकता हूँ या तो right hand से या तो left hand से तो जिस भी जिस भी direction से अगर मैं left hand से अगर x equal to a को approach कर रहा हूँ तो वो हमारी left hand limit होगी अगर मैं right hand से x equal to a को approach कर रहा हूँ तो वो मेरी right hand limit होगी तो left hand limit और right hand limit में difference क्या है वो देखते हैं देखिए left hand limit x equal to a है हमारे पास कोई function fx है इतना समझ में आया देखिए जब मैं left hand limit के बारे में पढ़ रहा हूँ तो मेरे पास जो मैं limit के according लिखूंगा वो लिखूंगा limit x tends to a x tends to a function fx equal to limit h tends to 0 f a minus h देखिए मैंने क्या कर रहा है यहाँ पर देखिए कुछ change नहीं है x की जगे क्या है यह minus h अब ऐसा क्यों आया देखिए जब previous example को learn कीजिए मुझे कहां पहुंचना था 2 पे पहुंचना था तो मैं क्या कर रहा था ऐसी values यूज कर रहा था जो इस a में से minus हो जो इस a में से minus हो तो जब मैं left hand limit का प्रियोब करता हूं तो मैं x equal to ac value रखता हूं जो मुझे a में से minus करना हो तो x equal to मैंने क्या रखा a minus h a हमारी value होती है h जो हम subtract करके उस value तक पहुँचने की courses करते हैं तो x equal to आ गया मेरे पास a minus h और x equal to क्या है हमारे पास a यह हमने let किया माना और यह हमें given होता है तो अगर मैं x equal to a रख दू तो a equal to a minus h तो यह ज़र जाके subtract 0 equal to h तो h किसको tend कर रहा है 0 को तो इसलिए मैंने लिख दिया limit h tend to 0 f when x is a minus h यहां पर left hand limit में हमारे पास minus का indicator होता है यानि x tend to a उपर में आपका minus लगा होगा इस minus का कुछ मतलब नहीं होता यह minus सिर्फ indicate करता है किसको limit को कौन सी limit है left hand या right hand वही पर अगर मैं right hand limit के बात करूं तो मैं x को किस तरफ से approach कर रहा हूं right hand से तो मैं same होगा right hand limit यहां पर limit लगा होगा x tends to a के उपर plus sign होगा f x कोई function है तो limit h tends to 0 f function की जगा a plus h आ जाएगा क्यों यहां पर हम कौन सी values का यूज कर रहे थे छोटी values का लेकिन जब आप right hand से limit को यूज करेंगे तो आपके पास हमेशा इस point से greater values आएगे इसलिए मैंने यहां पर x equal to a plus h let करा तो मेरे पास x equal to a पहले से ही given है तो मैंने a डाल दिया और a plus h अब यह ज़र जाके minus होगया तो 0 equal to h आ गया तो h की value क्या आ गयी 0 तो h किसको approach करने लग गया 0 को approach करने लग गया तो इसलिए मैंने x tend to 0 function f और function f x की जगा a plus h mainly यह जो plus sign है इसका कोई मतलब नहीं है यह हमारा indicator होता है कि कौन सी limit है यह right hand या left hand when जब हमारे पास ऐसा कोई indicator ना हो तो mainly वह कौन सा limit होता है हमारा right hand limit मतलब ना आपकी इस तरीके से A के उपर जो values होगी उपके पर minus या plus का digit निशान ना लगा हो तो वह limit आपकी right hand limit ही मानी जाती है तो यह था basic कि limit होती क्या है और कितने टाइप के होते हैं अब limit solve कैसे करा जाता है basic funda यह है देखिए limit जो होती है वह तीन तरीकों से solve होती है पहला factorization दूसरा rationalization और तीसरा है हमारा substitution सबसे पहले factorization फिर rationalization फिर substitution तो सबके एक एक examples लेके समझने की कोशिस करते हैं मैंने कुछ examples लिए हैं वह देखिए देखिए यहां आए equation की limit x tends to 2 x square minus 5x plus 6 x square minus 4 जब आप यहां पे x की direct value डालेंगे तो आपके पास देखिए आप अगर direct x equal to 2 डाल देंगे तो आपके पास इधर कोई digit upon 0 तो 0 से जब किसी digit को डिवाइड करते तो हमारे पास not defined मतलब वह defined नहीं हो सकता तो यह हमारे पास क्या आगया एक ऐसा function जिसका हमें limit निकालना होगा तो कैसे करेंगे देखिए साफ पता चल रहा है कि हमें क्या करना होगा factorization तो factorization कैसे करते हैं x square minus 5x plus 6 जहाँ x का coefficient क्या x square का 1 तो 6 को 1 से multiply किया तो 6 तो हमें कोई ऐसी digit पता नहीं होगी जिने multiply करने पर 5 आता हो sorry 6 आता हो और plus या minus करने पर 5 आता हो तो वह दो digit कौन सी है देखिए देखने से पता चल रहा है 3 or 2 है when 3 or 2 get multiplied we get 6 and when 3 and 2 get add when we get 5 जब हम 3 or 2 को multiply करेंगे तो हमें 6 प्राप्त होगा और जब हम 3 or 2 को add करेंगे तो 5 तो इसके हमारे पास दो आबन के आ जाएंगे coordinate type तो यह हो जाएगा factor हमारा x minus 3 और x minus 2 यह तो factor आगए हमारे पास अब देखिए x square minus 4 इसको मैं क्या लिख सकता हूँ x square minus 2 का square a square minus b square क्या होता है a plus b and a minus b तो similarly से क्या लिख दोंगा x minus 2 और x plus 2 तो यह क्या हो जाएगा उपर क्या आ गया x minus 2 x minus 3 इधर आ जाएगा x minus 2 और x plus 2 तो x minus 2 x minus 2 आपका cancel हो गया sorry यहाँ limit जरूर लगा देना हमें ऐसे solve करना है limit x tends to 2 अब यह तो cancel हो गया में पास क्या बच गया limit x tends to 2 x minus 3 over x plus 2 यह बन गया अब मैं x की value रख दोंगा 2 तो 2 minus 3 over 2 plus 2 कितना आ गया minus 1 over 4 तो यह हमारा limit solve हो गया by factorization एक और example लेखिए जिसमें हमें rationalization करना होगा example है आपके सामने under root 1 plus x minus under root 1 minus x x देखिए इसे कैसे solve करेंगे when limit when limit tends to x tends to 0 देखिए इसे solve करेंगे हम by rationalization हम numerator को यहां rationalize कर देंगे तो limit x tends to 0 under root 1 plus x minus under root 1 minus x over x over x into under root 1 plus x plus under root 1 minus x over 1 plus x plus under root 1 minus x यह आएगा हमार पास तो limit x tends to 0 तो a plus b और a minus b a square a square minus b square तो जब आप a क्या है हमारे पास यह और b क्या है यह तो जब मैं a का square करूंगा तो under root 1 plus x इसका whole square तो square से under root cancel हो जाता है तो मेरे पास बनेगा क्या 1 plus x ब्रेकेट के अंदर similarly जब 1 minus x का square होगा तो square से under root cancel हो जाएगा और मेरे पास क्या बचेगा 1 minus x ब्रेकेट के अंदर नीचे बनेगा हमारे पास x similarly under root 1 plus x plus under root 1 minus x यही बनेगा अब देखिए यहां solve कीजेगा तो देखिए minus से 1 को किया plus x हो जाएगा इस ब्रेकेट को हटा देते हैं तो हमारे पास क्या आ गया plus 1 minus 1 plus x plus x plus 1 और minus 1 तो हट गया आपके पास क्या बच गया plus x plus x क्या बन गया आपके पास limit x tends to 0 2x over x under root 1 plus x plus under root 1 minus x यही आया x से x cancel हो गया मैं अब यहां लिख देता हूं x से x cancel हो गया तो limit x tends to 0 2 over under root 1 plus x plus under root 1 minus x अब यहां आप x की value put कर दीजिए तो आपके पास क्या आ जाएगा 2 over यहां अगर आप 0 put करेंगे तो under root 1 plus under root 1 यही आएगा तो under root चे अंडर root तो आपका क्या हो गया 1 पर under root हो तो उसका कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है तो आपके पास 1 और 1 क्या आ गया 2 2 से 2 cancel और 1 तो इसको solve करने के बाद हमारा answer क्या आता है 1 आता है अभी देखिए इसी question को मैं किस तरीके से बनाता हूं अगर आपको यही question इस तरीके से हो limit x tends to 0 under root यही है 1 plus x square minus under root 1 minus x square over x आप कहेंगे कुछ change ही नहीं है यह change है पहले हमारे पास यहाँ सिर्फ x था अब x square आ गया है सिर्फ x square से इस question के अंदर कितना change आएगा वो देखिए क्या करना है सिर्फ rationalize करना है हमें limit x tends to 0 under root 1 plus x square minus under root 1 minus x square over x सेम आ जाएगा numerator को rationalize करेंगे तो under root 1 plus x square plus under root 1 minus x square over under root 1 plus x square plus under root 1 minus x square यही है देखिए limit solve की जे limit x tends to 0 a plus b a minus b a का square similarly क्या बन जाएगा 1 plus x square bracket में minus 1 minus x square over में x under root 1 plus x square plus under root 1 minus x square यही आएगा अब इदेखिए limit x tends to 0 यह minus यह minus 1 हो जाएगा तो मेरे पास बन जाएगा 1 plus x square minus 1 plus x square over में x यही बनेगा अब देखिए under root 1 plus x square plus under root 1 minus x square यह minus 1 plus 1 cancel plus x square plus x square क्या हो जाएगा 2x square अब इस x से 1x cancel मेरे पास उपर क्या बच जाएगा सिर्फ 2x अब मैं direct value put करूँगा आप कहेंगे direct value put करेंगे तो 2 से किसी संख्या को 0 से करते हैं तो उपर 0 बड़ देखिए उपर 0 आ रहा है लेकिन नीचे एक proper absolute value आ रही है limit जब हम solve करेंगे इसकी तो आपके पास देखिए value put की तो 0 over 2 तो जब किसी भी absolute value एक proper constant value से हम जब इसको 0 को divide करते हैं तो हमारा 0 ही answer आता है लेकिन इसका मतलब not defined या infinite नहीं हो सकता तो देखिए सिर्फ एक x square से sorry कितना change आ गया question के answer में तो exam में ऐसे ही question पूच लेके गुमाके तो confuse मत हो ना एक और example देख लेते हैं simple example है वो भी question है आपके सामने limit x 10 to 1 bracket के अंदर 1 over x minus 1 minus 2 over x square minus 1 देखिए देखने से पदा चल रहा है वाई कि limit x 10 to 1 इसको solve करेंगे तो वाई यहां आ जाएगा आपके पास 1 over x minus 1 और देखिए यहां x square minus 1 तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ x square minus 1 का square लिख सकता हूँ क्योंकि 1 का square कितने भी time कर लो 4 5